रामपुर गाउं में मीनू नाम की एक अमीर औरत रहा करती थी, उसके पास बहुत बड़ा घर, बहुत सारे खेत और बहुत पैसा था, लेकिन उसने घर में कोई नौकर नहीं रखा था, उस सारा काम अपनी पहु से करवाती थी, उसकी बहु बहुत अच्छी थी अरे ओ बहु, घर का काम अभी तक खतम नहीं हुआ क्या? बस माची, हो नहीं वाला है, दस साल हो गए तुझे इस घर में, तुझे अभी तक घर के तौर तरीके समझ नहीं आए, जल्दी फारिग हो जाया कर काम करके, मीनू अपनी बहु राधा को बहुत कोस्ती थी, लेकिन राधा उसे कभी कोई चवाप नहीं देती थी, मीनू की सफाई का शौक हमेशा सरचर कर वोलता, और हमेशा राधा घर की सफाई में लगी ही रहती, अरे ओ मीनू, ये पूरा बागी चाच साफ कर दे, बहुत बुरा लग रहा है, हर जगा पत्ते पड़े हैं, ठीक है माजी अभी साफ कर देती हूँ, बेचारी राधा हर समय काम में ही लगी रहती, आज खाने में पनीर की सबजी, लच्छा पराठा बना दे ना, ठीक है माजी, राधा का पूरा दिन बस काम करने में ही निकल जाता, राधा का एक भाई था, अंच, जो कभी कबार उससे मिलने के लि राधा की पूरी ठकावट उसे देखते ही दूर हो जाती है, राधा का पती रमेश अपनी मा के सामने कुछ नहीं बोल सकता था, राखी के दिन राधा अपने भाई का इंतजार करने लगी, क्या हुआ, आज तेरा भाई नहीं आया, दे शाम अंच उसके घर आता है, राधा राधा ने खुशी-खुशी अपने भाई के हाथ में राखी बांधी, अंच घर से बाहर गया और दो आदमी तोफा लेकर अंदर आये, राधा ने तोफा खोला तो उसके अंदर एक वाशिंग मशीन निकली, वाशिंग मशीन देखकर राधा बहुत खुश हो जाती है, और उसकी सास भी, अरे भाई तुने बहुत अच्छा किया ये मशीन देखकर, आधा काम निपठ ही गया समझो, अब तो बस घर के बटन, घर का खाना ही बचा है, अभी राधा ने ऐसा सोचा ही था, अपने भाई से कहा ही था, कि अचानक घर का पूरा काम हो जाता है, खाना पन ही कर रहे हैं और काम भी हो गया, तब ही अचानक मशीन से आवाज आती है, ये मैंने किया है, मैं हूँ वाशिंग मशीन, जो अंच लेकर आया है, मैं कोई आम मशीन नहीं, जादूई मशीन हूँ, अंच तुम्हारा बहुत अच्छा भाई है, वो तुम्हें दुखी नहीं सारा काम करने के लिए अब मशीन जो आ जाती है, इसलिए कहते हैं मन से खरीदी हर चीज, हमेशा फल दायक होती है, घरबुवती बकरी, क्रिशनपुरम गाउं में एक बकरी पानले वाला रामू रहा करता था, उसके पास बहुत सारे बकरियां थे, वह उस गाउं में एक अ गंगल में लेकर जाता था, रामू के पास एक बकरी थी, जिसका नाम सीता थी, सीता बहुत दिनों से उदास बेटी थी, और कुछ खाती पीती नहीं थी, तबी रामू ने गाउं के वैदी को बुलाया और सारी बात बोला, अरे वैदी जी, मेरे सीता कुछ दिनों से कुछ खा भी नहीं रही है और उदास बेटी है जरा देखो तो ठीक है मैं अभी देखता हूँ आरे रामू मुबारक हो सीता अब गर्भवती है इसलिए वह उदास बेटी है अगर तुम इसका देखबाल ठीक से करोगे तो वह फिर से अच्छी हो जाएगी तब से रामू सीता की अ आगे निकल जाती है रामू उसे बुलाता है लेकिन वह बिना सुने आगे निकल जाती है इतने में वहाँ पर बहुत जोर सी बारिश होने लगी तबी रामू सब भी बक्रियों को लेकर घर आ जाता है लेकिन आते ही उसे पता चलता है कि सीता वहाँ पर नहीं है वह तुरं अरे ये बकरी इधर केसे ये तो गड़ भुवती भी लगती है मैं इसे लेकर जाता हूँ जब ये बकरी को जन्य देगी तब मैं इन दोनों को काट कर बेच डालूंगा कसाई जी ऐसा मत बोलो मुझे लेकर मत जाओ मुझे मेरे मालिक रामो के पास जाना है दया करके मुझे छोड़ दो कसाई ने उसकी बात नहीं सुना और सीता को लेकर उसके घर लेके गया और उसे एक पेट से बांध लिया जब भी कसाई खाने के लिए घास देता है सीता उसे नहीं खाती इसलिए वह कसाई सीता को बहुत मारता था कसाई जी मैं है मैं मुझे मत मारो मैं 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 आपसे खाऊंगा और आपको दूद भी दूँगा आप उसे बेच कर कुछ पैसा भी कमा लेना कसाई ने ऐसा सोचा कि बकरी जब तक बच्चे को जन्म नहीं देती तब तक दूद बेच कर कुछ पैसा कमाऊंगा कुछ दिन ऐसा ही किया एक दिन जब कसाई गाउं में दूद बेचने के लिए गया तभी रामू उसे देखता है रामू उस कसाई का पीछा करता है और उसका घर पहुंचता है तब वहाँ पर सीता को बंदा हुआ देखकर घबरा जाता है अरे वो कसाई ये बकरी मेरा है तुम इसे चुरा कर यहां लेके आये हो इसे मुझे अभी दे दो अरे तुम कौन हो ये बकरी मेरा है ये मुझे जंगल में मिली है मुझे अच्छी तरह पता है कि ये बकरी तुम है कहा और केसे मिली है अभी तुम मुझे मेरे सीता को नहीं दिया तो अंजाम बहुत बुरा होगा तभी वह कसाई घबरा कर सीता को दे देता है और उस तरह सीता और रामु खुशी खुशी घर चले जाते हैं खुशी दिन में सीता एक सुन्दर सी बकरी को जन्म देती है हैंड पम सोना देने वाला हर साल मई जून के महीने में राजपुरा नाम के गाउं में गर्मी के कारण पानी का सूखा पर जाया करता था उसी गाउं में निशा नाम की लड़की अपनी विद्मा मा के साथ रहती थी वो भी अपने चाचा सोम पाल और चाची शारदा के साथ शारदा का एक बेटा था राहुल शारदा निशा से अक्सर पानी के लिए लड़ाई करती थी एक दिन उसने अपने पती सोमपाल से कहा सुनो जी आज ये निशा ने मुझे बहुत बुरा भला कहा ये तो मेरा बेटा राहुल है जिसने मुझे बचाया सोमपाल ने गुस्से में आकर निशा और उसकी मा को घर से बाहर निकाल दिया चाचा जी ये आप क्या कह रहे हो हमें घर से मत निकालो हम कहार जाएंगे तुम लोग यहां से बाहर निकलो भाईया तो मर चुके हैं अब तुम लोगों की यहाँ पर कोई जगा नहीं है। निशा और उसकी मा सरपंच के पास मदद के लिए जाते हैं। लेकिन उनके चाची शार्दा सरपंच को पैसे देकर फैसला अपने हक में कर लेती है। और दोनों को गाउं छोड़ कर जाना पड़ता है। मा, अब हमारे पास यहाँ रहने की कोई जगा नहीं है। चलो, नानिक यहाँ चलते हैं। थोड़ी दूर चलने के बाद, निशा की मा गर्मी के कारण भेहोश हो जाती है। तभी निशा को एक हैंटपम दिखाई देता है। थोड़ी देर हंटपम लगा तार चलाने के बाद, उसमें से पानी की जगर सोना निकलने लगता है। अरे, ये कैसा हंटपम है? मुझे पानी चाहिए, और ये सोना दे रहा है। निशा सोना इकठा कर लेती है, तभी वहाँ से एक लड़का वुजरता है। सुनिए, मेरी मा बेहोश हो गई है, मेरी मदद कीजिए। लड़का मा और बेटी दोनों की मदद करता है, उन्हें अस्पताल तक ले जाता है। कुछी दिनों में, निशा की मा बिल्कुल पहले की तरह ठीक हो जाती है। मा, अब हमें किसी के आहां रहने की जरूरत नहीं है, हमारे पास बहुत सारा सोना है, ये देखो। एक देन राहूल निशा और उसकी मा को बाजार में खूमते हुए रेख लेता है, और हैरान होता है कि उनके पास इतने पैसे कहाँ से आए। सोम पाल और राहुल निशा का पीछा करते हैं और निशा को हैंड पम से सोना निकालते हुए देख लेते हैं बेटा राहुल रात को आ करके हम सारा सोना निकाल लेंगे लालची सोनपाल अपने बीटे और पत्नी के साथ जाकर रातो रात हैंडपंप से पहुत सा सोना लेकर खर पहुँचता है लेकिन उनके घर में अचानक टकैती पड़ जाती है और सारा सोना चोड़ ले जाते हैं वहाँ निशा को कोई फर्क नहीं पड़ता हैंडपंप उसे लगा अतार सोना देता रहता है वो अपनी मा के साथ खुशी खुशी अपना जीवन जीती है और शादी कर लेती है राजीश हर साल गर्मियों की च्छुटियों में अपने नाना नानी के पास आया करता था एक दिन उसके नाना घर में बाते कर रहे थे सुना है आज हमारे गाउं का एक आदमी नदी पार गया था खजाने की तलाश में हीरापुर वाले बंगले में लेकिन वापिस नहीं लोटा लोग कहते हैं उस बंगले में भूत रहते हैं इतने में राजीश वहाँ आ जाता है नाना जी नाना जी क्या वाकई में नदी के पार भूत रहते हैं? अरे नहीं बेटा हमारे गाउं वाले ऐसा कहते हैं तू अभी छोटा है ये बाते नहीं समझता पर तू कभी वहाँ मत जाना ठीक है थोड़े दिन बाद राजीश अपने घर शेहर लोट जाता है एक एकसिरिंट में उसके माता पिता की मृत्यू हो जाती है और उसके नाना नानी अपने गाउं से वापस ले आते हैं नाना नानी बहुत गरीब थे जैसे तैसे अपना घर चलाते थे इसलिए उसकी पढ़ाई का खर्चा नहीं उठा पा रहे थे समय बीटा गया और राजीश पढ़ा हो गया एक दिन उसकी नानी ने कहा बेटा राजेश अब तुम शादी कर लो यही हमारी अंतिम इच्छा है राजेश की शादी हो जाती है और कुछ दिन बाद उसके नाना नानी का स्वरग्वास हो जाता है अपने परिवार का पेट पालने के लिए वो नाव चलाता है एक दिन वापसी के दौरान नदी के पार उसे चमकता हुआ सखर दिखाई देता है अरे क्या यह वही मायावी बंगला है जिसके बारे में नाना नानी कहते थे लेकिन मैं तो रोज यहां से निकलता हूँ यह मुझे आज ही क्यूं दिखाई दिया राजेश बंगले के अंदर जाता है वहाँ उसे एक आवास सुनाई देती है तुभारा स्वागत है राजेश मैं सोने का बंगला हूँ अगर तुम इस बंगले में अपने घर की दस साल पुराने कोई भी चीज लाओगे तो मैं उसे स्तोने में बदल दूँगा अच्छा तो तुम ही हो वह मायावी बंगला हाँ मैं ही हूँ लेकिन मैं बस उसी को दिखाई देता हूँ जो बिना किसी लालच के मेरी मदद करता है तुमने बहुत से लोगों की मदद की है इसलिए मैं तुम्हारी मदद करूँगा राजेश तुरंत अपने घर जाता है अपने घर से पुरानी चीजे लेकर आता है वो चीजे माया भी घर में रखते ही सोने की हो जाती है अब वो रोज ऐसा ही करने लगा राजेश अब बहुत लालची हो चुका था धीरे धीरे राजेश काम पर जाना बन कर देता है घर का पुराना सामान भी खत्म हो जाता है वो अपनी पत्नी से कहता है अगले दिन राजेश की पत्नी पडोस के इहां से कुछ पुराना सामान चोरी करके लाती है राजेश खुशी खुशी अपनी पत्नी के द्वारा चुराय हुए सामान को लेकर मायावी मंगले में पहुंचता है वहाँ पहुँचकर वो सामान रखता है, लेकिन सामान सोने का नहीं होता मायावी बंगला कहता है राजेश, अब तुम लालची हो चुके हो, आज तुमने और तुम्हारी पत्ती ने चोरी की तुम्हारा मन अब मैला हो चुका है अब तुम्हारे पास कुछ नहीं बचेगा राजेश को अपनी गलती पर बहुत पच्तावा होता है इसलिए कहते हैं लालच पूरी बला है